कि का यहां पे क्या क्या गीवनpektन है ब्रांच अज्ज्स्मीट अकंट ब्रांच प्रॉकि अलोस अकउंट की सभी बनाना एं देखो ब्रांच एंडडेक्थ के बनाना है घुमत कि और एक और आगैस वा जानील पीछे बना लिगी एक साथ liar क्योंकि हाना पॉसिबल नहीं है बाकि का में यहां बना लेता है चोछे चोटे-चोटे क्या बन गया यह ब्रांच घ्राप ठीक हैं तो और और मिंद्ञ बना लेते हैं यो ब्रांच का Тmiş ex मिह कितने अकाउंट होगए चेक कर लेते हैं एक कहता है ऐए कितने account हो गए देखे यहाँ पर कहता है branch stock बन चुका है branch debtor बन चुका है branch expense बन चुका है branch adjustment and profit and loss यह तो combine ही बनाएंगे तो यह हम ना एक काम करते हैं पीछे बना लेते हैं कि पीछे कहां यहीं बना लेते हैं कि थोड़ा अराम से बन जाएगा एक लोकल पर्चेस भी होता है वह इतना important है नहीं उसको आप skip कर सकते हो भी फिलाल के लिए बाकि आप करना चाहों तो करोगे समझ में आ जाएगा यह आ गया हमारा ब्रांच अर्जस्मेंट ब्रांच अर्जस्मेंट अκांट चलिए अब सवाल को पढ़ते जाएंगे और एक एक करके फिल करते जाएंगे कहता है ये के मयूर स्टोर लिमिटेड विब देयर हैड ऑफिस डेली इन्वाइस गुड्स नोईडा 20 परसंट लेस्ट देन लिस्ट प्राइज यानि जो हम इन्वाइस कर रहे हैं वो लिस्ट प्राइज से 20 परसंट कम पे कर रहे हैं यानि सर हमारा अगर 100 रुपय का समान होगा और लिस्ट प्राइज क्या है कहता है भाईया जो लिस्ट प्राइज है लिस्ट प्राइज कॉस्ट प्लस 100 परसंट है यानि सर ये हमारा हो गया कॉस्ट और इसके उपर हमने मा तो अब जो 200 निकल के आया है that is क्या बना हमारा list price यह क्या बना हमारा अब कहता है इससे भी 20% कम पे बीचेंगे तो इसका 20% कितना होगा that is 40 तो इसका मतलब हमारा समान जो है 160 है यानि 60% का हिस्सा क्या है लोडिंग और बाकी का पैसा क्या है cost तो जहां पे भी लोडिंग निकालना होगा तो क्या करेंगे 60 divided by 160 60 divided by 160 करेंगे और हर किसी का लोडिंग आता जाएगा तो चलिए फटा-फट से हम कर लेते हैं सवाल को हमने एक लोडिंग का tentative mind में idea तो ले ही लिया है आगे कहता है इसक कि बात क्या कह रहा है branch at cost to branch क्या कह रहा है cost to branch अगर cost to branch है तो ये cost price है या invoice price है ये invoice है क्योंकि branch के लिए cost का मतलब क्या होगा invoice price ही होने वाला है तो चलिए आजाते हैं आजाते हम two balance bd 2 balance BD Sir balance BD कितने का है balance BD है हमारा 4000 ठीक है Sir balance BD हमारा 40 इसके बाद किया है हम टिक भी करते जाएंगे ब्रांच का debtor यह बना है debtor यह debtor है यह debtor है और इसे रख रहे हम stock ठीक है तो ब्रांच का debtor 2 balance BD कितने रुप़ है debtor का 30,000 आप बताते जाएएगा इसके बाद आगा आते हैं, ouds, रिषीव, oo, आपका it invoice price, किस पर है, invoice price, तो शर, goods कहता है, goods receive from echo, at invoice price, कितने का है हमारा, तीन लाक, साथ हचाजार, तीन लाक, साथ हचार इसके वपर ठोड़ा सा काम करना है, हाला कि मैं लिख देता हूँ 3,60,000 ठीक है मैं इसके उपर इस्टार भी लगा लेता हूँ थोड़ा और काम करेंगे इस पर cash sales यहीं पर आ जाएगा sales और इसी के नीचे आ जाएगा cash और credit दोनों तो sir cash sales cash में है हमारा कितने का cash में है cash में है 3,90,90 और credit में है 3,90 तो टोटल 3,90 और sir credit sales यहां भी आ जाएगा credit sales कितने का 3,00,000 ठीक है credit sales भी आ गया cash received from debtor कहां पर आएगा बताओ debtor account में buy cash कितने का 2,40,000 चलिए goods in transit अब sir goods in transit कितना है हमारा 40,000 अब हमारे पास रस्ते में था तो मैं यहां ही पर लिख लेता हूँ two goods in transit goods in transit कितने का यानि sir head office ने से कहता है receive हमने 3,60 किये है और रस्ते में अभी 40 है इसका मतलब वहां से समान जो आया होगा वो कितने का आया होगा वो आया होगा हमारा 4,000,000 का तो मैंने simple यहां पर लिख लिया अब यह देखने वाली बात है कि साल के अंत तक यह receive हुआ या नहीं हुआ अगर साल के अंत तक यह receive नहीं होता है तो हमें closing stock को दो पार्ट में bifigate करना होगा एक तो normal closing stock जो हमारे पास है और एक goods in transit के नाम से loading दोनों पर ही निकलेगा loading किस पर होगा? दोनों पर ही होगा सर branch का expense तो एक expense account बनाना था? expense account सर branch expense account है तो सबसे पहले हमारे जितने भी खर्चे हैं उसका हम क्या करेंगे सर जितने भी खर्चे हैं इधर लिख लेंगे क्या है हमारा? branch expense में क्या क्या है? total amount दे दिया branch expense क्या देता है? 2000 या bed debt 2000 है branch expense 40,000 expense 40,000 तो इसने branch expense account क्यों बोला था बनाने को? चलिए कोई दिक्कत नहीं है इसके बाद bed debt कितने का है? 2000 इधर आजाएगा by bed debt कितने का? 2000 और एक bed debt हमारा पीछे भी आजाएगा पी इंडल के अंदर है ना? पी इंडल के अंदर two bed debt 2000 2000 ही था ना? ठीक है इसके बाद loss by fire invoice price transfer to goods to फरीदाबाद पहले loss by fire है कितने का loss by fire है? इधर आजाएगा by loss 2400 इसका loading एक साथ ही निकाल लेंगे loading सभी का अभी कुछ नहीं करता transfer goods to फरीदाबाद branch at IP अब सर हमारा branch कौन सा है? Mayur Store Limited their head office in Delhi and goods its branch NOIDA NOIDA का branch है हमारा हमने कहाँ भीजा? फरीदाबाद तो हम भेजेंगे तो इधर आजाएगा by goods transfer कितने का कर दिया? 6000 इस पे भी loading निकलेगा क्योंकि IP पे है goods preferred normal बता रहा है ये IP पे goods preferred normal कितने का? 1000 रुपे यानि प्ली फ्रेज goods प्ली फ्रेज 1000 ये normal है तो पूरा ही आएगा वहाँ पे remittance to head office कहता है head office को हमने remittance कर दिया 3,30,000 तो इसका कोई role है नहीं यहाँ पे 3,30,000 क्योंकि cash दे ही रखा तो आल्रेडी आप देखो इसको जोड लो और इसको जोड लो तो 3,30 ही बनने वाला है क्योंकि हमने क्या भीजा होगा cash sales और credit से पैसा है दोनों मिला के भीज दिया होगा तो cash sales कितने का था 90 का और जो पैसा आया वो कितने का था हमारा 2,40 तो दोनों को जोड लोगए कितना बनेगा 3,30 तो यह line देना बिल्कुल बिकार है इसके लिए यह किसी काम का line नहीं है लेकिन बच्चे को परिसान हो सकते है इस line के अंदर insurance claim admitted against lost by fire 12,00 रुपे तो सर यह तो P&L में जाएगा insurance का claim buy side में insurance कितने का 12,00 का अब आगे आ जाते है कहता है debtor at the end और closing stock at the end तो buy balance CD buy balance CD कितने का है सर 88 और closing का इधर buy balance buy balance CD कितने का है 60,000 60,000 चलिए इसको थोड़ा सा हम नीचे लेके चलते हैं ठीक है totaling पर धियान देते हैं सारा information ले लिया हमने अब totaling पर अब buy balance CD जो कहता है closing stock कितना कह रहा है हमे 60,000 अब सवाल में ये नहीं कह रहा कि भईया ये इसके इंदर जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ goods and transit आया है नहीं आया तो अब आपकी इच्छ है कि आप क्या मानते हैं ठीक है न वो आपके उपर total depend करता है आप समझ सकते हो कि जो हमारा closing stock 60,000 है अगर आप मानते हो कि अभी तक समान नहीं आया तो इसको दो पार्ट में तोड़ दोगे एक तो तोड़ दोगे किसमें सर 40,000 और 20,000 में अगर आप मानते हो कि बहिए साल में तो समान आही गया होगा यही समान है तब उस case के अंदर आप पूरा 60 लिखोगे यहाँ पर goods in transit लिखने की कोई ज़ुरत नहीं है समझ में आई बात आपको ठीक है न वो आपके उपर इसके लिए note देना पड़ेगा आपको exam में चलिए टोटल कर ले यहाँ पर क्या आता है टोटल करने पर सट टोटल करते है थ्री नाइनटी चौबिस सो छे हजार एक हजार साथ हजार 459,400 459,400 459,400 माइनस चालिस हजार माइनस चालिस हजार यहाँ देखिए सर्प्लस आ रहा है कितने का 19,400 सर्प्लस कितने का गिया हमारा 19,400 का अब लोडिंग बगर निकालना चालू करें डेटर भी क्लोज कर देता हूं चलो डेटर का ऐसा कोई रोल ले नहीं अब देखो ब्रांच एक्समेंस फालतों में बनवाया जब कोई था ही नहीं एक्समेंस स्वाइब देखो पर देखो गए शोटेज है स्वाइब पहले से दे रखा था कितने का सब्सक्राइब जा रहे है यह शेसा एक मिनाट रूब यह तीन तीस दोनों साइड मैंच कि कि प्रफ्लस कितना रहे है यह जिए शोटेज यहां पे शॉटेज दे रखा था गई और शॉटेज और शॉटेज दे रखा है में आपार आट करेड़ से लिखा है क्लोजिंग में यानि यहां पर हैं यानि यह मान के चल रहा है कि हमारा क्लोजिंग भी है तो लिख देते हैं चलो गुट्स इन ट्रांजिट चालिस ऐसे अरे अरे अब कि आपके उपर आजम्शन के उपर डिपेंड करता है कितना है हमारा अब तो और आएगा ज्यादा यह चार निनियान वे चार सो माइनस कितना रहा है उनसट चार सो हुआ है है तो है है साथ है साथ है साथ है शेस और पर सॉटेज कहीं भूल तो नहीं गए यहां से लेना अजिए टार करेंड है यां यहां पड़ लेता है लाइन यह पूरा ना पढ़ा हो प्रेजिए के बारे में कहता फ्रम्द फॉलविंग पार्श्रीं पर संट कहता है cash sales were made at invoice price and credit sales made at 6 list price कहता है credit sales तो हम बेचेंगे normal list price पर list price का मतलब उसमें कोई discount नहीं है और जो cash sales होगा वो discount पर है तो credit sales यह है ठीक है तो हम वैसे normally कितना देख रहे हैं 160 यानि यह 40% और extra बिकेगा हमारा यानि यह जो भी इसके अंदर देखा जाए credit sales अब समझेगा बात को credit वाला जो sales है कहता है कि भाईया हम cost plus 100 पर बेचेंगे यानि credit वाला हम lease price lease price क्या था हमारा 200 रुपे अजम्शन लिया हमने और जो हमारा invoice price जो हमने निकाला वो कि इतना निकला 100 मतलब कि जो cut pit करके निकाला 160 रुपे अब हमारा credit sales बोलता है हम इतने पर ही बेचेंगे तो यानि इसके बीच में देखा जाए तो credit sales यह 160 है और यह 100 plus 100 है तो कितना extra बेच रहे हो आप 40 credit sales को कितना percent extra बेच रहे हो 40 तो credit sales पे अगर आप profit निकालोगे जो excess sales किया है कैसे निकालोगे आप 3,00,000,000 इंटो में 40 divided by कितने percent में extra इसको एक पर divide करके निकालो कितना आता है 3,00,000 divided by 200 इंटो में 40 कितना आ गया यानि सर हम credit sales ना 60,000 रुपे एक्स्ट्रा बेच रहे है नहीं समझे बाद 160 के according है credit sales तो 60,000 रुपे था ना इसलिए जो surplus आ जाएगा न excess sales वाला वो आ गया है यहां पर क्या यानि हमने यह sales जो इदर दिखाया हुआ है वो हमारा normal से कहीं ज़्यादा दिखाया हुआ जो कि कितना आ गया हमारा 60,000 समझ रहे बाद 60,000 extra क्योंकि हमारा जो profit निकल के आएगा वो profit निकल के आएगा एक तो normal जो चल रहा है वो तो रहे गए उससे कहीं ज़्यादा भी आएगा तो वो कितना आ गया हमारा 60,000 ठीक है अब निकालेंगे तो इधर shortage आ रहा हुआ हुआ अब आ रहा हुआ हुआ ठीक है और यह लाइन हमने पहले नहीं पढ़ा था जो कि पढ़ना चाहिए था वहाँ पे लिखा हुआ है देखो 60,000 रुपे 60,000 अब सब के हर किसी का लोडिंग निकालते हैं सबसे पहले तो लोडिंग सर्प्लस तो पूरा ही आएगा अब लोडिंग की बात करें तो लोडिंग किस पे होगा ओपनिंग स्टॉक पे ओपनिंग स्टॉक था कितने का 40 का अब कितना करेंगे 60 divided by 160 तो यह कितना आ जाएगा सर 15,000 और किस पे निकालेंगे गुट सेंट पे गुट सेंट पे कितने का था टूटल गुट सेंट 4 लाग इंटू में 60 divided by 160 करेंगे कितना आएगा एक लाख रूपय और किस पे था लोडिंग इस साइड डेबिट साइड में बस पूरा आ गया पूरा ले लिया बाए साइड में किस पे लॉस लॉस एबनॉर्मल है लॉस एबनॉर्मल है ना तो टू सबसे पहले लोडिंग निकालो एबनॉर्मल लॉस सर कितना 24 सो था तो 24 सो पर अगर हम निकालते हैं तो डिवाइड़ बाइट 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 इंटू में 60 तो 900 आ रहा है और बागी का कॉस्ट यहां जाएगा और ह marvelous अच्व यां अगया टेट लाग यहां टोटल Uhhm कि एद्श आप गया में चार अब आज आते हैं आगा मैंने इस पह भी लोडिंग निकाल लिया कहां ट्रांसफर इस पर भी लोडिंग निकलेगा गुट ट्रांसफर पर लोडिंग निकालेगे तू यह जै इसके बाद आ जाते हैं गुड प्लीफर्ड यह भी आप नॉर्मल है नॉर्मल बोला था न उसने तो यहां लिखेंगे गुड्स प्लीफर्ड कितने रूपए था सर गुड्स प्लीफर्ड सा हमारा एक तो यहां कितना ले लिया हमने 1000 रुपए इसके बाद देखा जाए तो इसके बाद नe के बाद क्या है बैलेंस फिस थी कितने हमारे और टॉटल स्टॉक पे कितना 37,000 और इसके बाद क्या था हमारा सौटेज कि सौटेज कितने का पड़ा हमारा 600 शे सो डिवैड़ेड़ वान सिक्स्ती इन टू में सिक्स्टी तो दो सो पच्चेस रुपए 225 और बागी का यहाँ जाएगा cost cost minus 600 या गया 300 75 रुपे तेखिए और कुछ तो नहीं रह गया सर, credit sales में 360 भी दिखा सकते हैं क्या हाँ, बिल्कुल credit sales में आप 360 भी दिखा सकते हैं कोई फरक नहीं पड़ेगा कि नहीं 360 नहीं दिखाना वो तीन लाग कही बोलना है उसने हुआ क्लियर है यहां तक टोटल करें जीपी निकाले कि छे हजार फंद्रा हजार स्वरी साथ हजार है कि पंद्रा हजार एक लाग पच्छास हजार टोटल आगे दो पच्च्च्च्च कि माइनस नो सो माइनस बाइस सो पच्चास माइनस एक हजार माइनस 37500 कितना रहे एक ट्रासी एक सो पच्च्च्च जीपी बताईए कि क्या रहे एक सो पच्च्च्च एक त्रासी चलिए अब करते हैं यहां प्लस बारा सो वन एटी फूर अए ट्री ट्विंटिफई वन एटी फूर ट्री ट्विंटिफई यहां के आएगा टू नेट प्रांफिट माइनस कर देते हैं दो हजार माइनस चालिस हजार माइनस पंदरा सो माइनस 375 कितना रहा है एक चालिस चार सो पचास एक चालिस चार सो पचास यह आ गया नेट पॉफ तो यह हमारा लास्ट कोश्चन था एक तरीके से